I just wanted to.
ये है पोको की तरफ से सबसे सस्ता 5G smartphone, एक नहीं दो नहीं सेवन बैंड 5G के साथ आता है, जिसका नाम रखा है पोको ने poco M4 5G। Smartphone को मैं काफी दिन से थोड़ा हेवी में यूज कर रहा हूँ। आज इस वीडियो में एक कंप्लीट फुल रिव्यू देने वाला हूँ। Poco M4 5G price के हिसाब से कैसा होने वाला है जानने के लिए वीडियो आप एंड तक जरूर देखते रहिए। अगर आप मुझे पहली बार देख रहे हो, मैं हूं संजय, स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। शुरुआत करते हैं स्मार्टफोन की डिजाइन से। ये जो स्मार्टफोन है देखने में काफी खूबसूरत रहने वाला है, स्पेशली फॉर पीछे की तरफ देखा जाए एक प्रीमियम लुक के साथ आ रहा है। उसी के साथ स्मार्टफोन की जो फ्रेम रहने वाला है पॉलीकार्बोनेट, पीछे की तरफ जो पॉलीकार्बोनेट यूज किया है वो एरा गैरा पॉलीकार्बोनेट नहीं है। यहाँ पर क्रैशेस या फिंगरप्रिंट का निशान वगैरह नहीं आता है। लेकिन यहाँ पर कैमरा मॉड्यूल के आसपास में थोड़ा सा ग्लास यूज किया है, जहाँ पर थोड़ी सी फिंगरप्रिंट का निशान वगैरह आता है। और आप यहाँ पर देख सकते हो स्मार्टफोन के पीछे की तरफ है डुअल कैमरा हाउसिंग, जहाँ पर डुअल कैमरा सेटअप रहने वाला है, पोको का ब्रांडिंग रहने वाला है। उसी के साथ ये जो स्मार्टफोन आता है साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर के साथ। साइड माउंट फिंगरप्रिंट सेंसर जो है बहुत ही फास्ट रहने वाला है और इसका फेस अनलॉक भी बहुत ही फास्ट रहने वाला है, यहाँ पर आप देख सकते हो। लेकिन भाई साहब ये जो स्मार्टफोन आता है वही पुराना सा वाटर ड्रॉप नॉच के साथ, डिस्प्ले का बेजल और नीचे जो चेन यहाँ पर थोड़ी सी मोटा देखने को मिल जाएगा। अगर यहाँ पर सेंटर पंचहोल डिस्प्ले रहता तो एक परफेक्ट स्मार्टफोन बन जाता डिजाइन के मामले में। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की डिस्प्ले के बारे में। स्मार्टफोन की डिस्प्ले में बहुत सारा प्रॉब्लम रहने वाला है, तो चलिए मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। बात किया जाए डिस्प्ले का साइज के बारे में, ये जो स्मार्टफोन आता है 6.58 inch full H D plus I P S L C D panel के साथ और यहाँ पर रहने वाला है 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। 90 हर्ट्ज को बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज किया है, जो स्मूथनेस मिलता है वो बहुत ही अच्छा मिलता है। यहाँ पर मिलता है 418 निट्स का ब्राइटनेस। आउटडोर ब्राइटनेस इतना अच्छा नहीं मिलता है, डायरेक्ट सनलाइट में भी ब्राइटनेस जो है इतना अच्छा नहीं मिलता है। ब्राइटनेस का प्रॉब्लम स्मार्टफोन के अंदर देखने को मिल जाएगा। वाइड वाइन एल का सपोर्ट रहने वाला है, ओटीटी प्लेटफॉर्म में फुल एचडी में कंटेंट वगैरह देख पाओगे, लेकिन आप स्मार्टफोन में 4K वीडियो को नहीं देख सकते हो। यूट्यूब का वीडियो यहाँ पर जो सपोर्ट रहने वाला है टू के सिक्सटी एफपीएस का। बात किया जाए वीडियो का क्वालिटी के बारे में, स्मार्टफोन के अंदर जो कलर डिटेलिंग और जो सैचुरेशन मिलता है वो बहुत ही अच्छा है, लेकिन यहाँ पर ब्राइटनेस का इशू देखने को मिल जाएगा। कभी कभी ब्राइटनेस जो है अपने आप ज्यादा हो जाता है, कभी कभी डार्क में चला जाता है। उसी के साथ आप स्मार्टफोन में किसी भी एंगल से वीडियो को वॉच कर सकते हो, लेकिन स्मार्टफोन के अंदर आप फुल व्यू डिस्प्ले का मजा नहीं ले सकते हो। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की परफॉर्मेंस के बारे में। अगर आप bgmi गेम खेलते हो तो आपके लिए जो स्मार्टफोन है कैसा रहने वाला है, चलिए मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। ये जो स्मार्टफोन आता है मीडियाटेक की तरफ से डायमेंसिटी 700 चिपसेट के साथ, जो कि ऑक्टा कोर चिपसेट है, 7 नैनोमीटर पर बना हुआ है। स्मार्टफोन में जो अंतुतु स्कोर निकल कर बाहर आता है two lakh eighty three thousand plus. Smartphone में आप bgmi गेम को स्मूथ एंड अल्ट्रा सेटिंग में आप यहाँ पर खेल पाओगे। यहाँ पर 40 एफपीएस का सपोर्ट रहने वाला है। अगर आप जायरो प्लेयर हो, ये जो स्मार्टफोन है आपके लिए नहीं रहने वाला है। यहाँ पर जायरो जो है बहुत ही बेकार की मिलता है। उसी के साथ अगर आप स्क्रीन रिकॉर्ड करके स्मार्टफोन में bgmi गेम को खेलना चाहते हो तो जब आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग को ऑन करोगे तो यहाँ पर एफपीएस भी डाउन हो जाता है, उसी के साथ यहाँ पर रिफ्रेश रेट भी डाउन हो जाता है। इसके वजह से गेम जो है लैग करता है और हैंग वगैरह भी हो जाता है स्मार्टफोन। स्मार्टफोन में हीटिंग इशू देखने को मिल जाएगा। अगर आप नॉर्मल ऐप वगैरह यूज करते हो तो फिर भी ये जो स्मार्टफोन है हीट हो जाता है और ये जो हीट है वो कैमरा रिंग के आसपास में देखने को मिलता है। मुझे लग रहा है यहाँ पर प्रोसेसर है, इसके वजह से यहाँ पर हीट मिल रहा है। गेम खेलने के टाइम या चार्जिंग के टाइम ये जो स्मार्टफोन है 42 डिग्री के आसपास में हीट हो जाता है, क्योंकि स्मार्टफोन के अंदर हीटिंग का इशू देखने को मिल जाएगा। और नॉर्मल यूजर के लिए बहुत ही अच्छा सा स्मार्टफोन होने वाला है। ऐप ओपनिंग में स्मूथ परफॉर्मेंस मिल जाएगा और स्क्रॉलिंग में भी स्मूथ परफॉर्मेंस मिल जाएगा। अगर मैं बात करूँ रैम मैनेजमेंट के बारे में, जो स्मार्टफोन मेरे पास है four G B sixty four G वाला फ्रेंड, यहाँ पर आप वन जीबी रैम को बढ़ा सकते हो। L P D D R four X RAM के साथ आता है और जो स्टोरेज टाइप रहने वाला है U F S two point two storage type. RAM management जो मिलता है स्मार्टफोन के अंदर वो बहुत ही अच्छा मिलता है। रैम को बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज किया है। 95% से ज्यादा ऐप जो है यहाँ पर रैम में था, आप यहाँ पर देख सकते हो। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की कैमरा के बारे में। क्या आप स्मार्टफोन की बैक कैमरा से 4K वीडियो को रिकॉर्ड कर पाओगे कि नहीं, चलिए मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। ये जो स्मार्टफोन आता है पीछे की तरफ डुअल कैमरा सेटअप के साथ, प्राइमरी जो सेंसर रहने वाला है 50 मेगापिक्सल, उसी के साथ 2 मेगापिक्सल रहने वाला है जो डेप्थ सेंसर के लिए। स्मार्टफोन में आप 4K वीडियो को रिकॉर्ड नहीं कर पाओगे। यहाँ पर फुल एच डी 30 पीस का फीचर्स रहने वाला है, यहाँ पर 60 पीस का फीचर्स रहता तो और भी अच्छा होता। बात किया जाए वीडियो क्वालिटी के बारे में, यहाँ पर जो स्टेबिलाईजेशन और ऑटो फोकस मिलता है वो बहुत ही बेकार की मिलता है, यहाँ पर आप देख सकते हो। उसी के साथ साथ स्मार्टफोन में जो कलर डिटेलिंग और जो सैचुरेशन मिलता है वो बहुत ही अच्छा मिलता है। इसको बहुत ही अच्छी तरीके से पोको ने ऑप्टिमाइज किया है। कुछ फोटो सैंपल मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रहा हूँ। सभी जो फोटो रहने वाला है नेचुरल फोटो आप यहाँ पर देख सकते हो। जो क्वालिटी आ रहा है बहुत ही अच्छा है। अगर यहाँ पर ऑटो फोकस अच्छा रहता तो और भी अच्छा होता है। यहाँ पर डिटेलिंग वगैरह आप यहाँ पर देख सकते हो। जो कलर में कुछ भी दिक्कत नहीं आने वाला है। बात किया जाए सेल्फी कैमरा के बारे में, जो स्मार्टफोन आता है एट मेगापिक्सल सेल्फी कैमरा के साथ, एट मेगापिक्सल के हिसाब से, ब्रांडिंग के हिसाब से और यहाँ पर प्राइस पॉइंट के हिसाब से देखा जाए जो क्वालिटी प्रेजेंट कर रहा है वो बहुत ही अच्छा रहने वाला है। यहाँ पर आप देख सकते हो स्किन टोन का जो कलर रहने वाला है उसको बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज किया है। बैकग्राउंड को बहुत ही अच्छी तरीके से ब्लर करता है पोर्ट्रेट मोड में और यहाँ पर एज डिटेक्शन भी बहुत ही अच्छा मिलता है। लेकिन भाई स्मार्टफोन की सेल्फी कैमरा से और बैक कैमरा से लो लाइट में इतना अच्छा फोटो नहीं आता है। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की अदर स्पेसिफिकेशन के बारे में। ये जो स्मार्टफोन आता है लेटेस्ट एंड्रॉइड 12 के साथ और यहाँ पर म्यू you आई 13 रहने वाला है। म्यू you आई 13 को और यहाँ पर डायमेंसिटी 700 चिपसेट को बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज किया है। इसके वजह से यहाँ पर बग्स वगैरह नहीं मिलता है और यहाँ पर जो स्मूथनेस मिलता है बहुत ही अच्छा है। लेकिन भाई स्मार्टफोन के अंदर प्री इंस्टॉल ऐप मिल जाएगा जिसको आपको मैनुअली अनइंस्टॉल करना पड़ेगा। यहाँ पर एड्स वगैरह इतना ज्यादा नहीं मिलता है। स्मार्टफोन में जो सार लेवल रहने वाला है वो विद इन लिमिट रहने वाला है, आप यहाँ पर देख सकते हो। और यहाँ पर हैप्टिक जो फीडबैक मिलता है वो बहुत ही अच्छा है। मोटर को बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज किया है। ये जो स्मार्टफोन आता है डेडिकेटेड सिम स्लॉट के साथ, आप डुअल फोर जी वोल्टी सिम कार्ड को और एक एस डी कार्ड को यूज कर सकते हो। और ये जो स्मार्टफोन है सेवन बैंड फाइव जी को सपोर्ट करता है और सबसे अच्छी बात है स्मार्टफोन के अंदर फोर जी प्लस का सपोर्ट मिल जाएगा। इसके वजह से इसका जो डाउनलोडिंग या अपलोडिंग जो स्पीड मिलता है वो बहुत ही फास्ट मिलता है। उसी के साथ ये जो स्मार्टफोन आता है सिंगल माइक के साथ, जब आप कॉल में बात करोगे तो यहाँ पर नॉइस का प्रॉब्लम आपको मिल जाएगा। उसी के साथ ये जो स्मार्टफोन आता है गूगल डायलर के साथ, जब आप कॉल रिकॉर्डिंग को ऑन करोगे गूगल वाले आंटी जी बता देगा कॉल रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो गया है। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की स्पीकर के बारे में। ये जो स्मार्टफोन आता है सिंगल स्पीकर के साथ और सिंगल स्पीकर का जो क्वालिटी रहने वाला है वो बहुत ही अच्छा रहने वाला है। स्पीकर को बहुत ही अच्छी तरीके से ऑप्टिमाइज किया है। प्राइस पॉइंट के हिसाब से देखा जाए एटलास स्मार्टफोन के अंदर डुअल स्टीरियो स्पीकर देना चाहिए था। इसके बाद मैं बात करना चाहूंगा स्मार्टफोन की बैटरी के बारे में। बैटरी बैकअप स्मार्टफोन के अंदर कैसे मिलता है चलिए मैं आपको डिटेल में बताता हूँ। ये जो स्मार्टफोन आता है फाइव थाउजेंड एम एच बैटरी के साथ, उसी के साथ इनबॉक्स आता है 22.5 वाट का एडेप्टर के साथ।
ये जो स्मार्टफोन है जीरो परसेंट से हंड्रेड परसेंट तक फुल चार्ज होने के लिए टाइम लेता है वन आवर फोर्टी मिनट के आसपास में। और ये जो स्मार्टफोन है चार्जिंग के टाइम में थोड़ा बहुत हीट होता है फोर्टी टू डिग्री के आसपास में, लेकिन भाई स्मार्टफोन के अंदर जो बैटरी बैकअप मिलता है बहुत ही अच्छा है। मैं दिन में एक बार चार्ज करता हूँ नाइन्टी हर्ट्ज को ऑन करके, सारे दिन आराम से निकल जाता है। अगर आप नॉर्मल यूज करोगे सिक्सटी हर्ट्ज को ऑन करके तो मुझे लग रहा है बैटरी बैकअप आपके केस में थोड़ा ज़्यादा मिलने वाला है। इसके बाद आते हैं सीधा कंक्लूजन पार्ट की तरफ। ये जो स्मार्टफोन है फ्लिपकार्ट पर आपको मिल जाएगा four G B sixty four G वाला वेरिएंट के साथ ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ में। अगर आपके पास एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड है तो स्मार्टफोन को आप परचेस कर पाओगे इलेवन थाउजेंड रुपीज़ में। इलेवन थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस पॉइंट के हिसाब से देखा जाए स्मार्टफोन के अंदर कुछ चीज़ कमियां देखने को मिलेगा, जैसे स्मार्टफोन के अंदर हीटिंग का इशू देखने को मिल जाएगा, उसी के साथ इसका डिस्प्ले का जो ब्राइटनेस जो है उतना अच्छा नहीं मिलता है। अगर आप bgmi लवर्स हो, bgmi गेम खेलते हो, अगर आप जायरो प्लेयर हो तो आपके लिए जो स्मार्टफोन है बहुत ही बेकार के स्मार्टफोन होने वाला है आपके लिए, क्योंकि भाई गेमर के लिए इतना अच्छा स्मार्टफोन नहीं होने वाला है। अगर आप गेम नहीं खेलते हो, नॉर्मल यूज करते हो, अगर आप इस सारा कमियों को कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो तो आपके लिए इस प्राइस रेंज में एक परफेक्ट फाइव जी स्मार्टफोन होने वाला है poco M4 5g। देखो भाई स्मार्टफोन के अंदर जो सारा कमियां रहने वाला है मैं आपको बता दिया, तो इसके आगे आपका मर्जी। तो अगर आप कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो तो आपके लिए ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़ के अंदर ये जो स्मार्टफोन है बहुत ही अच्छा रहने वाला है। तो आप मुझे Comment में बताओ ये जो स्मार्टफोन है आपके लिए कैसा होने वाला है, क्या आप स्मार्टफोन परचेस करने के लिए प्लानिंग वगैरह कर रहे हो कि नहीं, आप मुझे Comment में जो बता सकते हो, क्योंकि भाई सबका राय तो अलग अलग होता है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। उम्मीद करता हूँ मैंने आपका सारे डाउट क्लियर कर दिया। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक करना, उसी के साथ चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल को जरूर ऑल में क्लिक करना।